नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे London Spirits versus Welsh Fire के बीच होने वाले The Hundred सीरीज के मैच नंबर 10 के बारे में, जो कि खेला जाएगा लॉर्ड्स लंदन के ग्राउंड के ऊपर। देखो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लॉर्ड्स लंदन के ग्राउंड की पिच का अंदाजा लगाएंगे, दोनों टीमों के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखेंगे, ट्रम्प खिलाड़ी कौन रह सकता है वो जानेंगे और कप्तान वाइस कप्तान कौन बन सकता है वो भी जानेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपको ऐसी वीडियो हर रोज मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा आज यानी 1 अगस्त को शाम को सात बज के तीस मिनट पे इंडियन टाइम के अनुसार। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में हमारे Telegram का लिंक मिलेगा। देखो यार, Telegram ज्वाइन करना बहुत जरूरी है क्योंकि टॉस होने के बाद ना Playing XI चेंज हो जाती है, Pitch Report डिफरेंट होती है, हो सकता है कोई ट्रम्प खिलाड़ी खेल रहा हो और हमें ना पता हो, तो सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड आपको Telegram के ऊपर बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किया जाता है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, पहले comment में एक लिंक दिया है, आपको उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है। और Telegram ज्वाइन करना बिल्कुल फ्री, आपको कोई भी पैसा नहीं दिया जा रहा। बस एक चीज है कि जो डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है ना, उस लिंक पे क्लिक करके ही आप Telegram ज्वाइन कीजिएगा ताकि आप हमारे ओरिजिनल चैनल पे ज्वाइन कर पाओ। बहुत सारे फेक चैनल भी बने हमारे नाम से, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो Telegram याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं लॉर्ड्स लंदन के ग्राउंड की Pitch Report आपको क्या देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर The Hundred सीरीज के अब तक 14 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से 9 मैच पहले बैटिंग और 5 मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। और अगर इन 14 मैचों में हम स्कोर पैटर्न की बात करें ना, तो 7 मैचों में स्कोर 150 से नीचे बना है, 6 मैचों में स्कोर 150 से 169 के बीच में बना है और एक मैच में स्कोर 190 प्लस बना है। यानी 13 मैचों के अंदर स्कोर है वो 170 से नीचे बना है इस ग्राउंड के ऊपर। अगर हम एवरेज स्कोर की बात करें तो आपको 150 से 160 के बीच में एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है। अब देखो दोस्तों, इस ग्राउंड पे खेले गए अगर हम बात करें ना, तो इस साल The Hundred सीरीज के अंदर एक मैच इस ग्राउंड के ऊपर खेला गया था, वो मैच खेला गया था लंदन स्पिरिट्स और बर्मिंघम फोनेक्स के बीच। उस मैच में लंदन स्पिरिट्स की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 127 रन बनाए 7 विकेट पे और बर्मिंघम फोरेक्स ने 131 रन बना के 3 विकेट से मैच जीत लिया। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 11 विकेट फास्ट बॉलर और 2 विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर 2023 के अंदर मैच खेले गए थे, जिसमें आप देख सकते हो लंदन स्पिरिट्स और नॉर्दर्न सुपरचार्जर का मैच था। लंदन स्पिरिट्स ने पहले बैटिंग की, 160 रन बनाए 6 विकेट पे, नॉर्दर्न सुपरचार्जर की टीम एक रन बना पाई सात विकेट पे। वो मैच लंदन स्पीड्स की टीम जीत गई थी, आठ विकेट फास्ट बॉलर और चार विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले लंदन स्पीड्स और ट्रेंट रॉकेट के बीच मैच खेला गया था, उस मैच में लंदन स्पीड्स ने पहले बैटिंग की, एक रन बनाए चार विकेट पे, ट्रेंट रॉकेट ने एक रन बना पाई पांच विकेट पे। वो मैच लंदन स्पीड्स की टीम जीत गई थी दो रनों से। अगर हम दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो आठ विकेट फास्ट बॉलर और चार विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले लंदन स्पीड्स और ओवल इनविंसिबल के बीच मैच खेला गया था, वो मैच ओवल इनविंसिबल की टीम तीन विकेट से जीत गई थी। अगर हम दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो नौ विकेट फास्ट बॉलर और छह विकेट स्पिनर को मिले। अगर इस ग्राउंड पे खेले गए लास्ट के चार मैच अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो सिर्फ एक मैच था लंदन स्पिट्स और ट्रेंट रॉकेट का दो हज़ार तेईस का जो हाई स्कोरिंग मैच गया था। उसके अलावा एक सौ सत्ताईस, एक सौ साठ, एक सौ इकतीस रन बनते हुए दिखे हैं। बाकी अगर हम बात करें इन चार मैचों के अंदर तो छत्तीस विकेट फास्ट बॉलर और सोलह विकेट स्पिनर को मिले। यानी काफी हद तक अगर आप मान के चलो तो आप एक बैलेंस पिच मान के चल सकते हो जिसके ऊपर बैट्समैन और बॉलर दोनों ही क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, टॉस होने के बाद पिच के रिगार्डिंग कोई भी और इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा। अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं लंदन स्पीड्स और वेल्स फायर के बीच खेले गए हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। देखो दोस्तों, दोनों टीमों के बीच अब तक तीन हेड टू हेड मैच खेले गए हैं। उनमें से एक मैच जीता लंदन स्पीड्स की टीम ने और दो मैच जीते हैं वेल्स फायर की टीम ने। यानी हेड टू हेड में थोड़ा सा वेल्स फायर का पलड़ा आपको भारी देखने को मिल रहा है। इस साल अगर हम The Hundred सीरीज के अंदर हम बात करें तो लंदन की टीम ने लास्ट के दोनों मैच हारे हैं, वहीं वेल्स की टीम ने लास्ट के दो मैचों में से एक मैच जीता और एक मैच हारा है। अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं यहाँ पे लंदन स्पीड्स की आपको क्या पॉसिबल Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, Playing XI बताओ ना उससे पहले आप Telegram ज्वाइन कर लो, कोई पैसा नहीं लग रहा, बिल्कुल फ्री में। लिंक दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, पहले comment में, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लो, क्योंकि आपको पता है अभी मेजर क्रिकेट लीग खेला जा रहा था और मेजर क्रिकेट लीग खत्म हो चुका है, तो ऐसे में इन दोनों टीमों की Playing XI में आपको चेंज देखने को मिलने वाला है। तो देखो दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर हम बात करें लंदन स्पीड्स की तरफ से तो एडम रोसिंगटन और बेल ड्रमोंड ओपनिंग करने आएंगे। तीन नंबर पे आपको माइकल पेपर बैटिंग करते दिखेंगे। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Daniel Lawrence, Shimron Hetmyer, Ryan Hicks, Andre Russell और लियाम डाउसन तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो डैनियल वोरेल एक बॉलर, ओली स्टोन दूसरा बॉलर, नाथन एलिस तीसरा, लियाम डाउसन चौथा, आंद्रे रसल पांचवा और रियान हिंक्स आपको छठा बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकता है। कभी कभार एक आधे ओवर की बॉलिंग डैनियल लॉरेंस भी कर सकता है, जो कि इनका कप्तान है। अब लास्ट मैच में इनका बॉलिंग सीन देखें तो स्टार्टिंग के अंदर डैनियल वोरेल, ओली स्टोन और नाथन एलिस बॉलिंग करने आए थे और डेथ के अंदर नाथन एलिस, आंद्रे रसल और ओली स्टोन बॉलिंग करने आए थे। यानी अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो नाथन एलिस इंपॉर्टेंट है, आंद्रे रसल इंपॉर्टेंट है और ओली स्टोन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, हाई चांस आपको इनकी तरफ से यही Playing XI देखने को मिलेगी। बाकी मैंने आपको अभी बताया कि मेजर क्रिकेट लीग जो यूएसए में खेला जा रहा था वो अभी खत्म हुआ है, तो हो सकता है कोई एक दो नया प्लेयर खेलेगा, तो उसके बारे में आपको बाद में टॉस के वक्त Telegram पे अपडेट कर दूंगा।
अब देखो दोस्तों इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहला नाम हमारे पास इनकी तरफ से Adam Rossington, right handed batsman है, विकेट कीपर है, दस परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। अब तक दो मैचों में एक और एक रन बनाए हैं। हेड टू हेड के अंदर सत्रह का एवरेज, इस ग्राउंड के ऊपर बीस का एवरेज। रिसेंट फॉर्म थोड़ी खराब है, इस वजह से मात्र दस परसेंट लोगों ने अपनी टीम में लिया एडम रोसिंगटन को। अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो एक आधी टीम में मौका दे सकते हो। Same thing for Ben Drummond, righty batsman, मात्र पांच परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट के दो मैचों में छह और चार रन बनाए हैं। हेड टू हेड के अंदर बारह का एवरेज और इस ग्राउंड के ऊपर नौ का एवरेज है। इस प्लेयर की भी रिसेंट फॉर्म थोड़ी खराब है, इस वजह से सिलेक्शन कम है। ये दोनों इनके टॉप ऑर्डर के प्लेयर है और इन दोनों का सिलेक्शन आपको काफी कम देखने को मिल रहा है। अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो आप इनमें से किसी एक को मौका दे सकते हो, क्योंकि देखो यार ग्रैंड लीग है ना, वो आपकी कंप्लीटली लक पे डिपेंड करेगा। तो आप देख लो, सिलेक्शन वाइज भी जाना चाहो तो आप इनमें से किसी एक के साथ जा सकते हो। बाकी अभी के लिए मैं इन दोनों को लेकर नहीं चला, लेकिन आप लेके चलना याद से अगर आप टीम बनाओ। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से माइकल पेपर, राइटी बैट्समैन, तिरपन परसेंट सिलेक्शन है, सोलह और बारह रन बनाए लास्ट के दो मैचों में, हेड टू हेड में कोई मैच नहीं खेला, इस ग्राउंड के ऊपर आठ का एवरेज कैरी करता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Daniel Lawrence, righty batsman, right arm off break spinner है, सतासी परसेंट सिलेक्शन है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा। लास्ट मैच में एक रन जीरो विकेट था, उससे पहले वाले मैच में अड़तीस रन एक विकेट था। हेड टू हेड के अंदर बाईस का एवरेज और एक मैच में चार विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर इकतीस का एवरेज और चार मैच में चार विकेट है। सेफ ऑप्शन है, टीम में रखा जा सकता है और रिस्क लो तो कप्तान वाइस कप्तान बनाने का रिस्क ले सकते हो। ये मैं नहीं कह रहा, रिकॉर्ड कह रहे हैं, हेड टू हेड के अंदर एक मैच के अंदर चार विकेट है, ये चीज ध्यान रखनी। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है शिमरोन हेटमायर, लेफ्टी बैट्समैन है, उन्नीस परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में सोलह रन बनाए थे, उससे पहले पांच रन बनाए थे। हेड टू हेड के अंदर कोई मैच नहीं खेला, इस ग्राउंड के ऊपर सोलह का एवरेज है। ये प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रहेगा और इस प्लेयर को मैं मेरी ग्रैंड लीग की एक आधी टीम में लेकर चलने वाला हूँ। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Ryan Hicks, righty batsman, right arm medium pacer है। देखो रियान हिंग्स का सिलेक्शन मात्र तीन परसेंट है। लास्ट मैच खेला था हंड्रेड का, उससे पहले मैच नहीं खेला था, जीरो रन जीरो विकेट थे। हेड टू हेड के अंदर कोई मैच नहीं खेला, इस ग्राउंड के ऊपर तैंतीस का एवरेज है और दो विकेट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, तो ये प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग के अंदर डिफरेंशियल निकल के आ सकता है, चीज ध्यान रखना। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Andre Russell, righty batsman, right arm medium pacer है। लास्ट मैच में सैंतीस रन जीरो विकेट थे। हेड टू हेड में एक मैच में सत्रह रन एक विकेट है। इस ग्राउंड पे बयालीस का एवरेज है और कोई विकेट नहीं है। ये सेफ ऑप्शन है, टीम में भी रखना। अगर आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो तो कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Liam Dawson, left arm orthodox bowling कर लेता है और बैटिंग भी कर लेता है। अट्ठासी परसेंट लोगों ने अपनी टीम में लिया है। हेड टू हेड के अंदर अगर हम बात करें तो एक मैच में चौबीस का एवरेज और एक विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर बीस का एवरेज और दस मैचों में तेरह विकेट है। लास्ट मैच में छत्तीस रन दो विकेट थे, उससे पहले पैंतालीस run zero wicket. Safe option है, टीम में ट्राई करना, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा।
उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Nathan Ellis right arm fast medium pacer है, इकसठ परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में जीरो विकेट था, उससे पहले वाले मैच में एक विकेट था। हेड टू हेड के अंदर दो मैचों में जीरो विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर आठ मैचों में पांच विकेट। ये भी सेफ ऑप्शन मैं टीम में लेकर चलूंगा। और अगर लंदन की टीम पहले बॉलिंग करती है तो ये प्लेयर आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करता हुआ भी दिख सकता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Ollie Stone right arm fast medium pacer है, सत्तावन परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। लास्ट मैच में दो विकेट, उससे पहले zero wicket, head to head में कोई मैच नहीं खेला, इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में जीरो विकेट, ये भी एक सेफ ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Daniel Worrall right arm fast medium pacer है, फिफ्टी परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में दो विकेट, उससे पहले जीरो विकेट। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि हेड टू हेड के अंदर एक मैच में तीन विकेट निकाले हुए इस प्लेयर ने, इस ग्राउंड के ऊपर पांच मैचों में सात विकेट है। मात्र पचास परसेंट लोगों ने अपनी टीम में लिया है, तो आप टीम में ले सकते हो और रिस्क लो तो एक आधी टीम के अंदर कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। ग्रैंड लीग वही गंदा खेले जो रिस्क लो। अगर आपको सेफ ग्रैंड लीग की टीम बनानी है तो परसेंटेज वाले प्लेयर सेलेक्ट कर लो और परसेंटेज वाला कप्तान वाइस कप्तान बना दो, आपकी इन्वेस्टमेंट वापस आ जाएगी। लेकिन आपको अगर किसी एक दो प्लेयर पर रिस्क लेना हो तो आप इस प्लेयर को कप्तान बनाने का रिस्क ले सकते हो। तो ये आपको लंदन स्पीड्स के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। मैं आपको बेंच वाले प्लेयर भी बता देता हूं इनकी तरफ से। बेंच वाले प्लेयर में अगर रवि बोपारा खेलते हैं तो अच्छा प्लेयर है, टीम में रखना पड़ेगा। उसके अलावा अगर रिचर्ड गैलिंसन खेलते हैं तो लास्ट के पांच मैच आप देख लो, एक मैच छोड़ दो, हर मैच में विकेट निकालें, ये प्लेयर भी अच्छा है। और अगर मैथ्यू क्रिचली खेलते हैं तो कमाल का लेग ब्रेक स्पिनर है, ये प्लेयर भी अच्छा है। लेकिन यहाँ पे यहाँ पे हाई चांस रिचर्ड गैलिंसन के लग रहे अगर फिट होता तो, या फिर रवि बोपारा खेल सकते, बाकी हाई चांस आपको यही Playing XI देखने को मिलेगी लंदन स्पीड्स की तरफ से। अगर कोई और चेंज होता है तो वो मैं आपको Telegram पे दूंगा। बार बार बोल रहा हूं, Telegram बिल्कुल फ्री है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले comment में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर लो, एक पैसा नहीं देना, बस लिंक से ज्वाइन करना। अगर सर्च करके ज्वाइन करोगे तो आप फेक चैनल पे चले जाओगे और फिर वो आपसे पैसे लेंगे, सिंपल सी बात है। मैं किसी फेक चैनल को नहीं रोक सकता। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में लिंक है, एक चीज करना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन पहले comment में जो लिंक उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लो। टीम आप कॉपी करो या ना करो हमारी, वो आपकी मर्जी, मैं नहीं कहता कि टीम कॉपी करो, लेकिन आपको बहुत सारी और इन्फॉर्मेशन भी Telegram पे मिलती है, तो याद से ज्वाइन कर लो। अब देखो दोस्तों, हम देख लेते हैं वेल्स फायर की आपको क्या पॉसिबल Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, वेल्स फायर की तरफ से टॉम कोलर कार्डमोर और जॉनी बेरिस्टो ओपनर, तीन नंबर पे आपको जो क्लार्क बैटिंग करते हुए दिखेंगे। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Tom Abell, Glenn Phillips, Luke Bell और डेविड विली तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की अगर हम इनकी तरफ से बात करें तो जोशुआ लिटिल एक बॉलर, जैक बॉल दूसरा, मेंसन करीन तीसरा, डेविड विली चौथा और यहाँ पे डेविड पाइने आपको पांचों बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर एक आधे ओवर की बॉलिंग करेगा या पांच सात दस बॉलें डालेगा तो कुछ बॉलें ल्यूक वेल भी डाल सकता है। अब देखो दोस्तों, इनके प्लेयरों का लास्ट मैच में बॉलिंग सीन देख लेते हैं। लास्ट मैच में स्टार्टिंग में डेविड विली और डेविड पाइने ने बॉलिंग की और डेथ के अंदर जोशुआ लिटिल, डेविड पाइने और जैक बॉल ने बॉलिंग की। अब इनकी तरफ से डेविड विली भी इंपॉर्टेंट है, डेविड पाइने भी इंपॉर्टेंट है, जोशुआ लिटिल भी इंपॉर्टेंट है और जैक बॉल भी इंपॉर्टेंट है। ये जो चार है ना, ये चारों के चारों पांचों इनके मेन बॉलर है जो आपके लिए काफी क्रूशियल रह सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, हाई चांस है इनकी तरफ से आपको यही Playing XI देखने को मिलेगी। अगर इसके अंदर कोई भी और चेंज होगा तो मैं आपको Telegram पे अपडेट कर दूंगा। अब इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहला नाम Jonny Bairstow, righty batsman, wicket keeper, अठहत्तर परसेंट सिलेक्शन, सेफ ऑप्शन है।
बाईस और अठारह रन बनाए लास्ट के दो मैचों में। बैटिंग करने के साथ साथ आपको विकेट कीपिंग से भी एक्स्ट्रा पॉइंट देगा, तो मैं टीम में लेके चलूंगा। दूसरा player Tom Kohler Cadmore, righty batsman, चालीस परसेंट सिलेक्शन, पांच और अठारह रन बनाए लास्ट के दो मैचों में। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि हेड टू हेड के अंदर सैंतीस का एवरेज है, इस ग्राउंड के ऊपर छब्बीस का एवरेज है। हेड टू हेड में दो मैच खेले चौहत्तर रन बनाए सैंतीस के एवरेज से, इस ग्राउंड के ऊपर दो मैच खेले इक्यावन रन बनाए छब्बीस के एवरेज से, यानी हेड टू हेड और इस ग्राउंड के ऊपर कमाल का एवरेज है। इस वजह से आपको इस प्लेयर को आप ग्रैंड लीग की कुछ टीमों में ट्राई कर सकते हो, डिसेंट रिकॉर्ड कैरी करता, आते ही मारने की कोशिश करेगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Joe Clarke, right batsman, forty percent selection है। लास्ट के दो मैचों में जीरो और तैंतीस रन बनाए हैं, हेड टू हेड में चार का एवरेज है, इस ग्राउंड के ऊपर आपको नौ का एवरेज देखने को मिल रहा है जो क्लार्क की तरफ से। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से टॉम अबेल, राइटी बैट्समैन, मात्र सात परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट के दो मैच में सोलह और ग्यारह रन बनाए हैं, हेड टू हेड के अंदर सैंतीस का एवरेज है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ना टॉम अबेल एक आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आ गया ना। हेड टू हेड के अंदर लास्ट ईयर एक मैच के अंदर सैंतीस रन बनाए थे इस प्लेयर ने लंदन के खिलाफ। बाकी देखो यहाँ पे ना जो क्लार्क का सिलेक्शन ज्यादा है, उसके अलावा यहाँ पे टॉम कोलर कार्डमोर का सिलेक्शन अच्छा है, उसके अलावा जॉनी बेयरस्टो का भी सिलेक्शन अच्छा है, लेकिन एक प्लेयर है टॉम अबेल जिसका सिलेक्शन थोड़ा कम है, तो ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का ट्रंप निकल के आ जाएगा अगर रिस्क लो तो। बाकी रिस्क लेना नहीं लेना आपके ऊपर डिपेंड करना है मेरे भाई, टीम तो आपको बनानी। मैंने यहाँ पे आपको सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड बता दिया, आप यहाँ पे रिकॉर्ड देखने आते हो मेरे हिसाब से मैक्सिमम बंदे, क्योंकि टीम तो खुद ही बनाओगे ना। ग्रैंड लीग के अंदर रैंक वन आएगी तो आपकी आएगी, मैं मेरी टीम खुद बनाऊंगा, आप अपनी टीम खुद बनाओगे ना। मैं आपको ऑनेस्टी के साथ बता रहा हूँ, इस बात पे वीडियो को लाइक कर दो याद से। अब देखो दोस्तों हम देख लेते हैं उसके बाद Glenn Phillips, righty batsman, off break spinner है। लास्ट के दोनों मैच में कोई खास परफॉर्मेंस नहीं था, लेकिन हेड टू हेड के अंदर इक्यावन का एवरेज है इस प्लेयर का। इस प्लेयर को मैं टीम में लेके चलूंगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Luke Wells, righty lefty batsman, off break spinner है, मात्र नौ परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में सात रन जीरो विकेट थे। हेड टू हेड के अंदर कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, लेकिन ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल ले सकता है क्योंकि काफी हाइप बनाई जा रही है इस प्लेयर की। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से David Willey, lefty batsman, left arm fast medium pacer, last match में चार रन दो विकेट, उससे पहले वाले मैच में तीन विकेट, लास्ट के दोनों मैच में कमाल का परफॉर्मेंस है। एक मैच में कप्तान बना, एक मैच में वाइस कप्तान बना। हेड टू हेड के अंदर उनचास उनचास का बैटिंग से एवरेज है और चार विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में इक्यासी रन और दो विकेट है। सेफ ऑप्शन है, टीम में रखा जा सकता है, चाहो तो कप्तानी वाइस कप्तानी दी जा सकती है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से David Payne, left arm fast medium pacer है। लास्ट मैच में अट्ठाईस रन दो विकेट, उससे पहले एक विकेट, हेड टू हेड में दो मैचों में दो विकेट है। हालांकि ये जो दो विकेट थे ना ये एक ही मैच के अंदर आए थे लास्ट ईयर दो हज़ार तेईस के अंदर, तो ये भी एक सेफ ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Joshua Little, left arm fast medium pacer है, सत्तर परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट के दो मैचों में एक और दो विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड के अंदर एक मैच में दो विकेट है, इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में तीन विकेट, ये भी सेफ ऑप्शन है। Mason Crane, leg break spinner, last के दोनों मैचों में एक एक विकेट निकाला है, हेड टू हेड के अंदर कोई मैच नहीं खेला है और इस ग्राउंड के ऊपर सात मैचों के अंदर नौ विकेट हमें देखने को मिल रहा है मेंसन क्रेन की तरफ से। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Jack Ball, right arm fast pacer है। लास्ट के दो मैच में तीन विकेट एक विकेट निकाला है। हेड टू हेड के अंदर एक मैच में एक विकेट है, इस ग्राउंड के ऊपर भी एक मैच में एक विकेट है, ये प्लेयर भी सेफ है। देखो यार सिंपल सी बात है, अगर आप रिस्क लो तो जैक बॉल के ऊपर रिस्क ले सकते हो। बाकी मेरे को यहाँ पे David Payne, Joshua Little, David Willey तीनों चारों सेफ दिखने, इवन मेरे को जैक बॉल भी सेफ ऑप्शन दिख रहा है। हाँ, एक प्लेयर डिफरेंशियल है इनके बीच में जिसका नाम है मेंशन क्रेन, जिसका सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। अगर आप यहाँ पे मतलब किसी फास्ट बॉलर पर रिस्क लो ना तो आप मेंशन क्रेन को मौका दे सकते हो। बाकी मैं यहाँ पे स्मॉल लीग के अंदर किसी भी फास्ट बॉलर को छोड़ के नहीं चलूंगा, क्योंकि कोई एक प्लेयर अगर तीन चार विकेट निकाल के लेके चला जाएगा ना फिर नुकसान हो सकता है। लेकिन हाँ, एक चीज याद रखना, इस मैच के अंदर अगर इनकी तरफ से हैरिस राउफ खेले तो मस्ट पिक प्लेयर है, टीम के अंदर रखना पड़ेगा हैरिस राउफ खेले। इस वजह से फाइनल टीम तो Telegram पे आएगी ना, उसके अंदर अगर हैरिस राउफ खेले, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैरिस राउफ ऐसा प्लेयर है, कप्तान वाइस कप्तान बन सकता है। दूसरा प्लेयर अगर मैट हेनरी खेले तो मस्ट पिक प्लेयर, याद रखना हैरिस राउफ और मैट हेनरी अगर बाई चांस खेले ना इस मैच के अंदर तो दोनों को टीम के अंदर रखना पड़ेगा, याद रखना ये चीज। तो ये मैंने आपको सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड बता दिया है वेल्स फायर के। हैरिस राउफ का recent form zero wicket zero wicket एक wicket zero wicket zero wicket, और मैट हेनरी का आप देख सकते हो। लेकिन दोनों अच्छे प्लेयर है, रिसेंट फॉर्म का माल का नहीं है इतना, लेकिन टीम के अंदर रखना पड़ेगा जो भी खेलेगा। बाकी हैरिस राउफ का मेरे को लग रहा है खेल सकता है और डेथ में बॉलिंग करने आ सकता है। अब देखो दोस्तों, हम टीम की बात कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे टीम बनाई है ड्रीम इलेवन की, एक है सेफ टीम, एक है रिस्की टीम। देखो सेफ टीम है मैंने बनाई है स्मॉल लीग के लिए, भेड़ चाल वाली टीम है। इस टीम में विकेट कीपर में जॉनी बेरिस्टो है, बैटिंग में Daniel Lawrence, Glenn Phillips, allrounder में Andre Russell, David Willey, Liam Dawson, bowling में Nathan Ellis, David Payne, Jack Ball, Joshua Little और ओली स्टोन को लिया है। कप्तान यहाँ पे डेविड विली एक सेफ ऑप्शन है, वाइस कप्तान आंद्रे रसल एक सेफ ऑप्शन है। इन दोनों के साथ जा सकते हो। थोड़ा रिस्क लो तो डैनियल लॉरेंस को सीवीसी बनाने का रिस्क ले सकते हो। ये तीन प्लेयर सेफ सीवीसी है, चौथा प्लेयर जॉनी बेरिस्टो को आप मान के चल सकते हो स्मॉल लीग के पर्सपेक्टिव से। ये स्मॉल लीग की टीम। अब मैं आपको एक मेरी ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम दिखा देता हूँ। अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो आपको पता है कहीं ना कहीं रिस्क लेना पड़ता है। अगर अपना रिस्क सक्सेसफुल होता है तो अपनी रैंक अच्छी आती है, रिस्क फ्लॉप होता है तो अपनी इन्वेस्टमेंट भी जा सकती है। तो इसी माइंडसेट से ग्रैंड लीग खेलो, या तो खेलो ही मत, स्मॉल लीग खेल लो। अगर ग्रैंड लीग खेलना तो इसी माइंडसेट से खेलोगे, आपका रिस्क होना ही होना है। ये मान के चलो कि रिस्क तो होना ही होना है, मैं तो रिस्क लेके खेल रहा हूँ, ठीक है। विकेट कीपर में जॉनी बेरिस्टो है, बैटिंग में Daniel Lawrence, Shimron Hetmyer, Glenn Phillips, allrounder में Andre Russell, David Willey, Liam Dawson, bowling में Daniel Worrall, David Payne, Jack Ball और जोशुआ लिटिल को लिया है। कप्तान डैनियल वोरेल को बनाया, वाइस कप्तान डेविड विली को बनाया। थोड़ा सा रिस्क लिया कप्तानी वाइस कप्तानी के अंदर। इस टीम के अंदर मेरे को एक प्लेयर लेने का मन है, उस प्लेयर का नाम है टॉम अबेल। मेरे को लगता है टॉम अबेल इस मैच के अंदर अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, तो रिस्क लो ग्रैंड लीग की आधी टीम में। तो यहाँ पे जो तीन बैट्समैन है ना, तीन क्या हेटमायर और फिलिप्स है ना, इनमें से किसी एक को ड्रॉप करके टॉम अबेल को लेने का रिस्क ले सकते हो। बाकी देखो दोस्तों, जो भी मेरी फाइनल टीम आएगी वो आपको मिलेगी Telegram के ऊपर। और Telegram मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले comment में जो लिंक दिया है ना, उस पर क्लिक करके ये आपको ज्वाइन करना बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं लगा। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से London Spirits versus Welsh Fire के बीच होने वाले the hundred series के मैच की ड्रीम इलेवन टीम प्रेडिक्शन। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और एक चीज याद रखना, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम है, आदत लग सकती है, सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।